प्राज की ग्लास में assignment number 14 MS word का जो assignment है इसको हम करेंगे यहाँ पर font के problem की वज़े से जो bullets हैं उसके जगा clock का sign आ रहा है तो हम यहाँ पर कोई bullets लगाएंगे हाला कि picture bullets हम बना सकते हैं बट picture bullets हम पर नहीं बनाना है हमको clock का sign या फिर ऐसा circle बना देंगे यह example हमें bullets और change case option को समझाने के लिए बनाया गया है बहुत important option है यह change case option को समझाने के लिए हमारे पास बनाया गया है ठीक है तो हम यहाँ पर सबसे पहले sentence ready करेंगे अपना sentence ready करने के लिए मैं दोनों screen को एक साथ open कर दे रहा हूं तक कि हमको यहाँ पर यह चीजे दिखाई दे और question लिखा हुआ है write the following in ms word ms word में इनको लिखना है तो मैं सबसे पहले यहाँ पर normally लिखता हूं देखिए आपको यहाँ पर सीखना क्या है this is sentence case जो लिखा है उसको आपको normally लिखना है this is sentence case ठीक है और यहाँ पर लिखने के पहले ही आपको कुछ bullets लगा लेने है फ़र मैं सुरू से लिख रहा हूं फिर से देखिए starting करेंगे मैंने font size यहाँ पर बड़ा कर लिया है पहले ही मैं bullets लगा लेता हूं ठीक है पहले ही bullets लगा करके हम लिखना चालो करेंगे this is sentence case ठीक है this is sentence case this is lower case this is upper case this is capitalize each word आपको कुछ भी नहीं करना है नॉर्मल टाइप करना है और this is toggle case ठीक है अब आपको करना क्या है देखिए इसको पहले वाले को select करना है और आपको यहाँ पर change case option दिख रहा है इसको sentence case में click करना है तो देखिए अपने आप ऐसा sentence case में जम जाएगा वो फिर second line को select करना है इसको आपको किस में select करना है लोवर case में जो कि पहले साही lower case में है तो कोई changes नहीं आएगा थर्ड वाले को select करिए कहाँ पर click करेंगे अपर case देखिए ऐसा यहाँ पर जैसे this is upper case वैसा हो गया अगले को क्या करेंगे this is capitalize each word ठीक है और यह वाला जो case है toggle case यहाँ पर apply नहीं हो पाएगा पूरा देखिए capital कर देखा इसको कैसे करना है मैं बताऊंगा अभी इसको आप क्या करना पड़ेगा capital चलिए मैं इसको reverse करके बता दूँगा आपको toggle case करने से देखिए पूरा capital हो जाता है toggle case actually करता क्या है capital को small और small को capital में convert कर देता है reverse करता है तो सबसे पहले हम यहाँ पर capitalize each word करेंगे तो यह दिख रहे है आपको पहला जो character है वो capital हो गया है अब toggle करेंगे न तो दिखिए ऐसा उल्टा हो जाएगा clear है तो यह था आपका assignment number 15 जिसमें हमको bullets और change case option को use करना सिखाया गया